सब्वेता एक व्रक्स की तरह है व्रक्स की जड़ें जितनी गहरी होगी उतना ही वे तूफानों के सामने ठैर पाएगा भारती ये सब्वेता के दर्शन की जड़ें बहुत गहरी है भारत के दर्शन की गहराई को समझने के लिए भारती दर्शन की तुलना ग्रीक दर्शन से करते हैं यहां दर्शन का मतलब है बुद्धि मिता के परती प्रेम जबकि भारत में दर्शन एक आत्म साक्षातकार का उपाय है दर्शन याने देखना संसार को और अपने आत्म स्वरूप को इसका उद्देश्य है दुख मुक्ती पश्चिम में फिलोसोफी का उद्देश्य है बुद्धी संचालन पश्चिम में व्यक्ति के आत्मा एक बौध्धी की काई है जबकि भारत में ये बुद्धी से परे कही गई है कितनी परे है इस चित्र से समझते हैं ये नारंगी पट्टी भारती दर्शन में व्यक्ति के स्वरूप को रिखांकित करती है और ये नीली पट्टी पश्चिम के व्यक्ति के सोरूप को ये लाल रेखा हमारे बहरी और आंत्रिक व्यक्तित्र की विभाजन रेखा है बहर से ग्यान लेने में इंद्रियां और उपकरन सहयोग करते हैं अंदर हमारा मन बुद्धी आदी उनको ग्रहन करते हैं लेकिन हम कहां है, मैं क्या हूँ पश्चिम का मैं बुद्धी है, भारत का मैं बुद्धी के परे है वो सबसे अलिप्त होकर सब कुछ देख सकता है उसके लिए सब कुछ बाहरी है जबकि पाष्चात्य द्रष्टा बुद्धी बिन्दू तक के चेत्र को ही देख सकता है आप कितनी ही मात्रा में बॉद्धी गतिविदी कर लें बुद्धी आपको बुद्धी के पार नहीं ले जा सकती योग प्रकृती में उलजी हुई हमारी चेतना को सुलजाता है तब व्यक्ति तटस्त होकर अपने बहारी और आंतरिक संसार को देखता है ये नारंगी रेखाचित्र योग के ही दर्शन सांके के आधार पर बनाया गया है भारत में बहुत सारे दर्शन है सांके उनमें से एक है सत्व, रज और तम इन तीन गुणों से एक जड़ जगत बना है जिसे प्रकृती कहते हैं चेतना को पुरुष कहा गया है प्रकृती और पुरुष इन दो तत्वों से विश्व बना है और इनी में लीन हो जाता है इनी में रहता भी है भारत के गाउं में आज भी लोग सात्विक राजसी और तामसिक भाव या भोजन की बात करते हुई मिल जाएंगे ऐसा प्रभाव है सांखे का और सांखे ही योग का दर्शन है विवारी के स्थर पर तो जो विदान्त है वो सांखे दर्शन ही है जगत है वो ब्रह्म का विवर्त है और माया का परिणाम यह जो विदान्त में माया है यह और कोई नहीं प्रकृति ही है क्योंकि माया भी वहां त्रिगुनात्मक है अब हुआ ये कि जो प्रकृति सांख्य में अत्यंत बलशाली प्रभावशाली तत्व था वो विदान्त में निरी हो गया और जो चेतन तत्व विदान्त में प्रभावशाली है वो सांख्य दर्शन में निरी है उपनिशदों ने सत्व, रज और तम इन तीन गुणों की उपमा सफेद, लाल और काली बकरी से दी है क्या तीन गुणों वाला सांग के सब भारतिय दर्शनों का प्रतिनिदी हो सकता है इस विशे में एक सच्ची कहानी बताते हैं एक बार एमेरिकी प्रोफेसर जेराल्ड लार्सन वारानासी में पंडित गोपिनात कविराज से मिले कविराज जी आधुनिक समय में भारतिय धर्मसादना के सबसे प्रकांड विद्वान माने गए हैं उन्होंने जेराल्ड से पूछा तुम किसका अध्यन कर रहे हो जेराल्ड ने कहा मैं प्राचीन भारतिय दर्शनों में से एक सांके का अध्यन कर रहा हूं गोपिनात जी ने उसे बीच में ही टोकते वे कहा कि सांके भारतिय दर्शनों में से एक नहीं सांके ही भारत का दर्शन है इस बातचीत में सांके के व्यापक प्रभाव की पुष्टी होती है अते हमने ये रेखा चित्र सांके के आधार पर बनाया है और ये नीला रेखा चित्र चाए वो बुद्धिवादी हो या अनभवादी या फिर आधुनिक अस्तितवादी कोई भी दार्षनिक इस बुद्धि बिंदु को नहीं लांग पाया है मनो विज्ञानिक भी नहीं जो इगो फ्राइड ने पकड़ा है वह बहुत सताई है योग का इगो एहंकार ऐसमितानुगत समाधी से प्रत्यक्स होता है सच तो ये है कि हम इंद्रिय समवेदनाओं तथा मानसिक और बौद्धिक द्वन्दों में ही जीवन गुजार देते हैं ऐसे जीवन को योग ने अप्रसन्न जीवन कहा है जो प्रसन्न हो गया वो द्रष्टा हो गया जो इस बुद्धित की सीमित रह गया वो भोगता ही बन कर रह गया भोगताओं की सब्वेता हमें उपभोगतावाद की ओर ले जाती है और द्रष्टाओं की प्रसन्नता की ओर उपभोग्तवादी सब्वयता मानव के इंद्रीद सब्वयता है जिसे मानवादिकारों की आविशकता है संपून नेचर मानव के उपभोग के लिए है हवाई विश्विध्याले के प्रोफेसर रमेल ने मानव के विनासकारी सुभाव का बहुत गहराई से अध्यन किया है उन्होंने प्रकृती और मानव के संबंद के बारे में विश्व में तीन आधार बूद दृष्टिकोंड पाए हैं पहली पश्चिम की जुडो क्रिश्चन संस्कृती, दूसरी हिंदू बौद संस्कृती और तीसरी चीन की कनफ्यूशियस ताव संस्कृती पश्चिमी संस्कृती की मुख्यधारा प्रकृती से अलगाव की है प्रकृती के प्रतिव्यवार शत्रुता पून है प्रकृती का अध्यन और खोज करके उसका उपभोग होना चाहिए पश्चिम का मानव प्रकृती को जीतने में लगा है चीन की मुख्यधारा प्रकृती और मानव में समनवय की है लेकिन इन सब के विपरीत भारत में प्रकृती मानव की स्वतंतरता की सहायक रही है हमारा भोग और मोक्ष उसी के हाथ में है समाधी में योगी उसी के धर्मों को जानता है प्रकरती ही है धर्म की गुरू आईए हम धर्म को जानते हैं धर्म क्या है? धर्म के लिए अंग्रेजी में कोई शब्द नहीं है धर्म का विचार केवल भारत की संस्कृती में है वेद के रिशियों ने देखा कि ये स्रिष्टी एक व्यापक सुत्र का अनुसरन करती है उन्होंने उसे रित कहा ये स्रिष्टी रित से धर्ण की जाती है धारण शक्ती के कारण वे रित को धर्म भी कहते थे रित पर सत्ताटी की है इसलिए इसे सत्ते भी कहते थे सत्य या धर्म योग साधना का पहला चरण भी है और अंतिन लक्ष भी है पतंजली के योग में सादक सत्य रूपी यम से ही सुरुवात करता है और अंत में रितंबरा प्रग्या अर्थार्थ रित को प्राप्त करता है जब बुद्ध कहते हैं कि मैंने पुरातन पत को देखा और उस पर चला तो वे धर्म के ही मार्ग की बात कर रहे हैं ये मार्ग बहुत कठिन है बिना राग के बंधनों को काटे केवल किताबों के पढ़ने से धरम नहीं जाना जा सकता इसकी कठिनाई का स्मरन करते हुए भगवान बहुत भाउकता से कहते हैं अरे मैं माबाप और पतनी को अश्रुमुक छोड़ कर आया था ज्यान पाने के लिए सिदार्थ ने कहीं प्रियोग किये थे एक समय कठोर चंद्रायन व्रत भी किया था चंद्रमा की कलाओं के अनुसार गिनती के ग्रास खाते थे 24 घंटे में केवल एक बार पूर्णी मा को 15, 14 को 14, घटते घटते अमावस्या को कुछ नहीं शरीर कंकाल हो गया बिक्षा के लिए उठे और चक्कर खाकर गिर पड़े बेहोश हो गए लोगों ने समझा सिदार्थ की मृत्यू हो गई संदेशक ने राजा शुद्धोधन को सुचना दी राजन आपके पुत्र की मृत्यू हो चुकी है जब से सिदार्थ गए राजा का मुख आंसूं से भीगाई रहता था उन भीगे गात्रों को कंपाते हुए राजा ने कहा संदेशक ये हो नहीं सकता मेरा बेटा धर्म चक्रवर्तिन होगा पतंजली ने सबसे पहले अपने सादकों को मृत्यू से बचने के लिए जिस किले में सुरक्षित किया है उसका नाम है यम यम को बुद्ध ने शील कहा है धर्मराज यमराज कहे गए हैं जो धर्म की रख्षा करता है धर्म उसकी रख्षा करता है ये सिद्धान्त अतिप्राचीन है धर्मदारी सिद्धार्थ की मृत्यू नहीं हो सकती थी उत्साही ध्यानियों को धर्म प्रकट होता है बुद्ध ने जीवन भर धर्म ही सिखाया वे धर्म पाने के लिए ही ध्यान कर रहे थे आज हम धर्म से दूर भागने के लिए ध्यान कर रहे हैं इसलिए हमारा ध्यान फलित नहीं होता एनियंत्रित इंद्रिये रूपी म्रगों ने साधना की खिती उजाड़ दी है कबीर के जतन, पतंजली के यम, बुद्ध के शील और महावीर के महावरत धरम का ही अभ्यास करा रहे है अहिंसा परमधरम है लेकिन धरम की रक्षा के लिए की गई हिंसा भी मूलत अहिंसा ही है परस्तितियां बदलते ही धरम बदल जाते हैं इसलिए धरम-शास्त्रों में कभी-कभी विरोधी विचार भी मिलते हैं So Shruti is the Sanatana Dharma, the Vedas which are permanent, eternal and Smritis are the texts that are changing, things that happen in history. New events happen, new laws are made, society changes. So all that we learn about society, politics, history, science, human beings comes under Smriti. And all we know about the ultimate reality comes under Shruti. So this is an extraordinary feature about our tradition. It is neither something fixed in history, nor is it something that's so permanent that it cannot handle change and progress and research and new developments. The Hindu Dharma, which is the modern term for the Vedic tradition, is both permanent, eternal, has a solid foundation, and it's also constantly evolving, adapting with the newest things happening in time. So if somebody says that a particular tradition is no longer useful, no longer meaningful, well, we can create a new Smriti, there is no law against it. In fact, the people who wrote the ancient Smritis themselves said that these Smritis are for a certain time and a certain context. And every period of time, every location, every situation must develop its own Smritis. इसलिए स्मृतियां कई है, जो अलग-अलग युगों में लिखी गई है. धरम शास्त्रों ने भारतियों के उपभोग पर दिशा, देश और काल की सीमा लगा दी. जैसे तीरत में हिंसा नहीं करूँगा, विशेश तिथी में बैल नहीं जोतूँगा, विशेश तिथी या वार को मांस नहीं खाऊंगा, प्रकरती से उतना ही लूँगा, जितने काव है पुनरभरण कर सके. हर प्राणी की मादा धर्ती का रूप है, उसके हनन से सांतत्य तूटता है, उसको मारना अधरम है, कभी-कभी नर को मारना भी अधरम हो जाता है. ये लोग इस विशे में उज्जेन के राजा भरतहरी की गता सुना रहे हैं, आज राजा भरतहरी ने एक नर हिरन को ही तीर मार कर घायल किया है, लेकिन लगता है इसमें भी अधरम हो गया है, हिरनिया पीछे-पीछे आ रही है. राजन आप हम में से किसी एक का शिकार कर लें, हमारे जुंड में ये एक मात्र नर बचा है, उसको भी आप ले जा रहे हैं, हमारा वंच कैसे चलेगा, हम अनात अंदकार में कैसे जिएंगी. राजन नहीं माना, किरनियों ने श्राप दिया, राजन जैसा हम पर हुआ, आप पर भी हो. राजा को योगी गोरकनात मिले, वैराग हुआ, क्रहत्याग किया, पत्नी पिंगला अनात हो गई. राजा ने हिरनों के सांतत्य को तोड़ा, उसका भी सांतत्य तूट गया. मनुष्य जाती ने आज वन्य जीवन का सांतत्य तोड़ा है क्या अब मनुष्य जाती के विनाश को कोई रोक सकता है भारतियों का ये विश्वास था कि यदि हम प्रकृती के प्रती अपने धर्मों को नहीं निभाएंगे तो वे भी हमारे प्रती अपने धरम को नहीं निभाएगी विनाश, महामारी और आकाल मृत्यु लाएगी भारत के चारों प्रमुक संपरदाई इस करम सिध्धान्त को मानते हैं जैसा करोगे वैसा भरोगे ये कारेकारण ही पुनरजनम का आधार है पुनरजनम करमों का उत्तरदाईत्व है मार्क स्वाद इसे नहीं मानता इसलिए निर्देता पूरवक हत्याएं करता है जिहादी और कुरसेडर इसे नहीं मानते सोचते हैं उनके करमों को उपरवाला माफ कर देगा या पुरुसकार देगा इसी लिए निर्मम हत्याएं करते हैं भारत के कई संप्रदायों में भगवान है ही नहीं आपको माफ करेगा कौन आप और आपके कर्मों के बीच कोई नहीं है भारत में जो भगवान है वो केवल उपर बैठ कर किसी एक आदमी का कान नहीं फूखते स्वयम देह धारन करके कर्मों का उत्तरदायत्व लेना सिखाते हैं जैसे हजार बच्डों के बीच एक गाय अपने बच्डे को ढूंड लेती है वैसे ही आपके कर्म आपको ढूंड लेंगे इसलिए भारत के लोग विचार पूर्वक करम करते हैं भारत करम भूमी है दूसरी भोग भूमिया है दूसरों का धन लूट कर और प्रकरती का दोहन करके लोग सुख भोग सकते हैं लेकिन सुख मोह कारक है बंदक है तो स्वतंतरता क्या है? मोह का क्षै अथार्थ मोक्ष मोक्ष का लक्ष जीवन की दिशा बदल देता है अपनों को हूर की परियों के स्वर्ग और परायों को नर्ग पहुँचाने वालों ने धर्ती पर बहुत खून बहाया है हवाई विश्विद्याले के विद्वान प्रोफेसर जोसेफ रेमल ने तीश वरसों तक पूरी विश्व से मानव द्वारा मानव की हत्या यानि डेमोसाइड के आंकड़े ही कत्रित किये उनका अध्यनकाल पांच्वी सदी इसापूरु से बीस्वी सदी तक था वे ये जानकर हैरान रह गए कि पूरी दुनिया में भारती एक बड़ा इस्थान है जहां तेरेमी सदी तक सिर्फ कलिंग युद्ध को छोड़कर व्यापक नरसंगार अर्थार्थ डेमोसाइड के प्रमान नगन्य है डेमोसाइड सब्विताओं के विनाश का सबसे बड़ा कारण है धरम ही भारती सब्विता के व्रक्स की जड़ है ये जड़ इतनी गहरी है कि विश्व के सबसे भयानक आकरमनों को जेल कर भी भारत आज हमारे सामने खड़ा है विश्व की सब्विताओं एक दूसरे के विनाश में लगी थी सामराज्य एक दूसरे को तहस नहस कर रहे थे मनुष्य अपना मत या रिलीजन दूसरों पर थोपने के लिए उनका नरसंगार कर रहे थे तब भारत में शानती समरद्धी और समरस्ता की त्रिवेनी बह रही थी यहां एक नहीं सेंकडो राजा थे लगातार युद्ध करते रहते थे सेंकडो मत और दर्शन थे खूब विवाद करते थे कभी-कभी विवाद में कटुता, मारपीट या हत्या भी होती होगी लेकिन बड़े नरसंगार नहीं हुए युद्ध हो और युद्ध में नरसंगार नहो विश्व इतिहास जानने वालों को ये असंभव लगता है लेकिन भारत में ये सत्य है युद्ध सुर्योदे के बाद ही आरंब हो सकता था और उसे सुर्यास्त पर इस्थगित करना पड़ता था विश्व में बुजे हुए, आग में तपे हुए या शरीर को उतपीड़ित करने वाले सस्त्रों का प्रियोग वर्जित था दूसरे के साथ युद्ध कर रहे व्यक्ति पर वार करना मना था रत में बैठा हुआ किवल रती से और पैदल वाला पैदल से ही लड़ सकता था यहां तक कि कवच वाला कवच रहित पर प्रहार नहीं कर सकता था बलवान ग्योद्धा दूरबल या नीसंतान पर आगात नहीं कर सकता था जिसके शस्त्र तूट गए हूँ या जो दुखी हूँ या घाओं से विकल हो या भैभीत हो या भाग रहा हो उस पर प्रहार करना मना था जिसका धनुस या वहन तूट गया हो वो अपने अधिकार में आ जाए तो उसकी चिकित्सा करनी चाहिए और उसे सुरक्षित घर पहुचा देना चाहिए ये हजारों वर्ष पुराना धरम था 1949 का जेनेवा कन्वेंशन नहीं किसी भी सब्वेता ने युद्ध के ऐसे नियम नहीं बनाए जिस हिंदू धरम ने ये नियम बनाए डैमो साइड नहीं होने दिये जिसने विश्व के उत्पीडित अलपसंकेकों को शरण दी उनका पोशन किया उसी धरम को सैक्यूलरिज्म ने मिटा दिया हिंसा जिसका साधन रहा है उस समाजवाद को सम्विधान की प्रस्थावना में स्थान मिला और अहिंसा जिसका लक्ष है वै धरम एक भी अनुच्छेद में नहीं है जिसकी शरण में जाकर हमारे पूर्वजों को ध्यान मिला उस धम का कानून की पुस्तकों में और भारत के न्यायलों में नाम सुनाई नहीं पड़ता आश्चरे नहीं कि उसका विग्रहे सत्तर साल तक तंबू में पड़ा रहा राम एन हजारों पीडियों के कंट से गुजरी है जितना नाटक इस गरंत पर खेला गया है उतना संसार के किसी गरंत पर नहीं हर वर्ष गाउं गाउं में राम लिला होती है हजारों कथाएं साल भर चलती रहती है कई गोष्ठियों में इस पर चर्चा होती है संस्कृत, प्राकरत, तमिल, तेलगू कोई ऐसी भाषा नहीं जिसमें रामायन पर नहीं लिखा गया हो भारत का ऐसा कोई खेत्र नहीं जो रामायन के प्रभाव से बचा हो रामायन का विस्तार प्राचीन भारत की संस्कृतिक सीमाओं की याद दिलाता है हिंदू, बौध, जैन, सिख, वनवासी, गरामीन, विद्वान या निरक्सर सब ने राम कता पर अपनी चाप छोड़ी है रामायन भारत की सबसे विशाल और गहरी निरंतरता है के अपरिग्ठा कुर्ण ओमधी है करना मज़ दे ने गहरी राम है पुरीज रदेडूस शाखै, पुरीजर में तोपी ऐसानों पीजर में था खंग, आपे रहे लेंगे चिलले다, which are the झाल झाल